नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, आपके साथ मैं हूं अफीफा मलिक। cyclone biparjoy अब Rajasthan की तरफ रुख कर चुका है। गुजरात में दस्तक देने के बाद Biporjoy ने Rajasthan में तबाही मचाना शुरू कर दिया है। चक्रवाती तूफान Biporjoy शनिवार 17 जून की सुबह Rajasthan पहुंचा और 65 किलोमीटर की रफ्तार के साथ जोधपुर की ओर बढ़ा। तूफान के चलते और स्थिति को संभालने के लिए सभी तरह के इंतजाम किए जा चुके हैं। साथ ही रक्षा और बचाव एजेंसियां भी पूरी तरह से अलर्ट मोड पर हैं। मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए राज्य के सिरोही, बाड़मेर, जालौर, पाली जिले में भारी बारिश की चेतावनी दी है। इसके साथ ही 30 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना भी जताई गई है। जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, नागौर, चुरू, सीकर, उदयपुर, अजमेर, झुंझुनू, राजसमंद जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। जानकारी के मुताबिक राज्य में न्यूनतम तापमान भी 20 से 30 डिग्री तक दर्ज किया गया। अधिकारियों का कहना है कि राज्य के कुछ हिस्सों में बारिश की हलचल सोमवार तक जारी रहेगी। Biporjoy तूफान के Rajasthan का रुख करते ही मौसम विज्ञान केंद्र के साथ जिला प्रशासन पूरी तरह से सतर्क है। मौसम के बदलते हालात को देखते हुए Rajasthan में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। हालांकि इसी बीच भारतीय मौसम विभाग ऐसा भी कह रहा है कि जल्द ही ये तूफान थम जाएगा। Rajasthan के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने Biporjoy के चलते सुरक्षा की तैयारियों को लेकर संबंधित अधिकारियों के साथ बैठक करते हुए बचाव और राहत कार्य के लिए निर्देश दिए। Rajasthan के कई इलाकों में बीते 24 घंटों में भारी बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार Rajasthan के 12 जिलों में साइक्लोन का असर पड़ सकता है। इनमें बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, जालौर, भीलवाड़ा, डूंगरपुर, अजमेर संभाग, उदयपुर, बांसवाड़ा, टोंक और चित्तौड़गढ़ शामिल है। हालांकि इस बीच संभावना जताई जा रही है कि दक्षिण पश्चिम Rajasthan और दक्षिण पूर्वी Rajasthan में बहुत तेज बारिश हो सकती है। साथ ही उत्तर भारत के राज्य हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में कई इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। अभी के लिए इतना ही। जुड़े रहें Aaj Ki Khabar के साथ।